मान लो कि तुम यहां, यहां केदारनाथ में हो यह, यह रहा केदारनाथ और तुम्हें जाना है यहां, बदरीनाथ में हाँ, यह, यह रहा बदरीनाथ अब सवाल यह है कि भई जाओगे कैसे तो तुमको जाना पड़ेगा पहले जोतिरमट ये यहाँ पर और फिर यहाँ से उपर ये ये हाँ यहाँ तुम पहुँचोगे बदरिनाद ये तो बड़ा लंबा रास्ता है ज़्यादा समय लग जाएगा ये ही एक भला चंगा रास्ता है जो तुम्हें सही सलामत पहुचा सके और कहीं इधर उधर भटक ने गए तो हमेशा के लिए भटक जाओगे किसी जंगली जानवर का शिकार हो जाओगे या भटकते भटकते ही मौत के मुँ में जागिरोगे फिर तो हम इसी रास्ते से जाएंगे हाँ भई क्या कहना है तुम्हारा हाँ भई जान बचेगी तो ही तो बदरिनाद पहुंचेंगे थोड़ी देर ज्यादा लगेगी पर जिन्दा तो पहुंचेंगे हाँ सही समझे हाँ भई सुरक्षित रास्ते से ही चलेंगे केदारनाद से सीध है बदरिनाद जाना असंभव भी तो नहीं है केदारनाद से सीध है बदरिनाद एक ऐसा मार्ग जिससे गुजरने के बारे में कोई सामान ने मानवी तो सूच भी नहीं सकता था जहां मानो मनुष्य जीवन का अस्तित्व ही नहीं था ऐसा कुछ भी नहीं था जो मनुष्यों को जीवित रहने देने का कारण बने अगर कुछ था तो बस कदम कदम पर खत्रा शुन्य के नीचे का तातमान जो पानी को पीने के लायक भी नहीं छोड़ता था मीलों तक फैली हुई बर्फ जैसे विपत्यों का महा सागर और हर क्षण मृत्यु का अहवान पर केवल ग्यारा वर्ष का एक बालक प्रितनिश्चई था अपने धे तक पहुँचने के लिए फर पर पर अथ्मान बालक पादे धी Pacific परमात्मनी यो रखतो विरखतो अपरमात्मनी कि च्थान्ड में हम लोग यहां कंबल ओड़ कर भी ठीक से सो नहीं पा रहें और वो बच्चा नंगे पाओ, खुले शरीर केदार नाच से सीधे बदरी नाच के विकट रास्ते पर अकेला चल पड़ा है क्या हुआ होगा उसका सिर्ण BUT GÁMा जढ़ा मृफ बड़ा हुआ क्या अल्चा म भुले कि अल्चा टऽ क्या बाच Alexa अल्या आँ क्या है हुआ कर दो हुआ कर दो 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 कर आक दोपिगे लौँओा ह झाल ऐसा क्या था जिसके कारण कोई भी प्रकार की परिस्थिति नीलकंठ वर्णी को रोक सकने में असमर्थ हो जाती थी कभी हिम प्रपात तो कभी भयानक बारिश अंजान और निर्जन रास्तों में जंगली जानवरों से आकस्मिक भेंट अंजान रास्तों को समझ कर पहाड़ियों और खाईयों के बीच में से भी रास्ता कर लेने की चुनावती और आराम करने के लिए धर्ती का बिछाना और आकाश की चद्दर नीलकंठवर्णी की द्रिष्ट में ऐसा कुछ भी नहीं था जो इस मनुष्य शरीर से नहीं हो सकता था देहभाव से पर और मनोभाव से पर नीलकंठवर्णी की अध्यात्मिक स्थिती ही ऐसी थी जो किसी भी परिस्थिती से उपर उठकर उनकी कल्यान यात्रा को आगे बढ़ाये रखती थी किसी बढ़ाये रखती थी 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 झाल ऐसे विपरीत हालात में भी अपने नियम, धर्म और अपनी भक्ति के नित्यक्रम के साथ कोई भी समझाता न करके भक्ति की प्रणाली की पुष्टी करता हुआ एक ऐसा उदाहरन नीलकंठवरणी ने प्रस्थापत कर दिया जो सदा के लिए भक्ति रीति का पोशन करता रहे करता हुआ एक क्यों करता हुआ एकाँ आज के समय में भी कई लोग साथ मिलकर बहुत सारी सुविधाओं के साथ जिसे पार करने के लिए हिचकिचाते हैं वैसा केदारनाच से सीधे बदरीनाच जाने का लगभग 75 किलोमिटर का मार्ग नीलकंठ वर्णी ने नंगे पाउं खुले शरीर अकेले केवल 9 दिनों में पार कर लिया के लिए एक्री के लिए और हैं जै भदरीनाथ विश्वम भरम। इस चरंच्छाप मैं ओर धुरेखा के साथ सारे 16 चरंच्छीन है ये तो ये तो स्वयम परमातुमा के जरुनों की छाप है कहां है वो प्रणाम मनिश्य के रूप में आपका दर्शन पाकर आज मेरे आनन्द की कोई सीमा नहीं है प्रभू मेरा रोम रोम हर्शित है प्रभू कहीं सुना है और शास्त्रों में पढ़ा भी है कि भगवान जब मनश्य रूप धारन करते हैं तब उन्हें पहचानने का सौभाग्य बहुत भागशाली को ही मिलता है आज आज मेरे जन्मों जन्म के भाग्य खुल गए कि आपके प्रचक्ष दर्शन हो गए आपने क्या नाम ग्रहा किया है प्रभू? मेरा नाम है नीलकंट नीलकंट आप कहां से आये हैं प्रभू? अनियर देश से ऐसी तो कोई जगह का नाम मुझे याद नहीं प्रभू मेरी समझ में आये उस तरह से बताईए कहां से यात्रा आरंभ की? किन-किन तीर्थ स्थानों को अपनी उपस्थित से पावन किया कहां ठहरे? मैंने आशाड मास में अयोध्या से सरय उपार की और अमरापुर आया हिंडोला के दिन नारत वन में बिताया और पवित्रा एकादशी हरिद्वार में की तपोवन में जन्माष्टमी का उत्सव मिनाया लक्षुमन जुला के पास लक्ष्मन मंदिर में उपवित परिवर्तन किया गणेश चतुर्थी श्री नगर में रिशे पंचमी उद्धव वन में और जल जलनी एकादशी एवं वामन द्वादशी गुप्त काशी में की त्रीयोगी नारायन में पुर्णीमा करके श्राध्ध पक्ष मेहने गुप्त प्रयाग और केदारनाथ में बिताया और नवरात्री के आरम में केदारनाथ से चलकर पहाडों को पार करके आज नवरात्री के नववे दिन यहां बद्रिनाथ आया हूँ और आपका भाव है इसलिए दिपोच्शव और अन्नक तुच्शव यही आपके साथ मनाओंगा हावश्य प्रभू ववनमंद सुगंद शीत लहेम मंदिर शोबिनम भूल बद्री विशारत विश्व इंबरम शीत रित्मे ठंड से बच कर रहने के लिए बद्रीनाथ के लोग भगवान की मूर्ती समेत जो तिरमठ आकर बसते थे